ये है Bihar Sampark Kranti, एक नए रंग में, एक नए रूप में। इसमें Madhubani painting को यहाँ पर सजाया गया है और इस पर और ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ कुछ लोग हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम महानंद मिश्रा हुआ।
अच्छा, यहाँ जो पेंटिंग है इसके बारे में बताइए, क्या क्या चीजें हैं।
जो Bihar Sampark Kranti superfast express है, ये दरभंगा यूनिवर्सिटी के संस्कृत विश्वविद्यालय का एक मानचित्र है, जो गेट पर जाएंगे दरभंगा में तो आपको मिलेगा। वहीं मैं लोटस देख रहा हूँ बगल में दरभंगा का दरभंगा एम एल दरभंगा ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय का जो मेन गेट है ललित भवन का, वो गेट का वो भी उखाड़ा गया है इस पर। और कई तरह के में मयूर का है यहाँ पे, ये भी नीचे मयूर का है। आगे चल के देखिए वहाँ पे बड़े कलाकृतियाँ से बनाया गया लोगों को। ये मयूर है, ऊपर से ऊपर ये गाछ है, पहाड़ों पे घर बना के बनाया गया है। ये सूरज, ये जो छठ मैया का जो पूजा होता है, ये उसका कलाकृति है।
यानी छठ मैया की पूजा है ये।
जी
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से तमाम सांस्कृतिक चीजों को भी यहाँ दिखाया गया, छठ मैया को यहाँ पर दिखाया गया। और जब अंदर की बात करेंगे तो अंदर कुछ और नज़ारे हैं। यहाँ पर अगर आप देखें तो इसमें ये क्या दिखाया गया है?
ये चक्कर है और ये रंगोलियाँ बनाई गई है।
तो ये रंगोलियां हैं। और इसके अलावा मधुबनी के बारे में आप क्या बताना चाहेंगे?
मैं मधुबनी के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। मधुबनी मिथिला का हृदय स्थली है और जहाँ से देश और दुनिया में आज विद्यापति जी का नाम चलता है, वो मधुबनी के धरती पर बिस्फी में ही है। और मैं एक चीज मुझे कमी लगा है, विद्यापति का भी इसमें सांस्कृतिक में दिखाना चाहिए।
विद्यापति का इसमें कहीं जिक्र नहीं है।
नहीं, विद्यापति जी का कहीं जिक्र नहीं।
तो विद्यापति हम कह सकते हैं एक ऐसा नाम है जिसको मिथिलांचल में सबसे ज्यादा जो है सम्मान है, सबसे ज्यादा आदर है। और इससे बड़ी बात यह है कि एक बड़े कवि हुआ करते थे। और
विद्यापति जी के ही चरणों में भगवान भोले शंकर जी ने आए थे, उनके दरबार में माथा टेका था और भगवान सिर्फ खुद उनके यहाँ रह के पूजा सेवा करते थे। विद्यापति जी की वो पहचान है मिथिलांचल में। उनकी एक बहुत अच्छे जाने जाने वाले, उनके चाहने वाले लोग हैं अभी भी और देश और दुनिया में। दो हज़ार तेरह से दस ईस्वी में ईसा पूर्व में ये हुआ था विद्यापति जी का नाम। आज वो होना चाहिए था। मुझे तब गर्व होता, मैं भी बिस्फी से जगवन में रहने वाला हूँ, गांव से छोटे बिस्फी ब्लॉक के छोटे से गांव एक जगवन गांव है, मैं वहाँ रहने वाला हूँ। विद्यापति जी का यहाँ सम्मान होना चाहिए।
तो विद्यापति नहीं है, इसका कहीं ना कहीं लोगों में दुख है कि उनको भी यहाँ पर जगह मिलनी चाहिए थी। और इसमें और क्या क्या चीजें, विद्यापति नहीं है, बाकी लोग तो हैं, कौन कौन है?
विद्यापति जी मैं देख रहा हूँ मिथिला का जो सांस्कृतिक है और जो यहाँ सांस्कृतिक जो मिथिला पेंटिंग है उसी को उखाड़ा गया है। इस सूरज का एक दूसरा रूप भी आपको मिल रहा है सामने।
तो सूर्य का ये दूसरा रूप है। और साथ ही साथ कहा जा रहा है कि बाहर से तो सजा दिया, अंदर कुछ किया नहीं,
नहीं, मैं भी आज सफर कर रहा हूँ। मैं भी नई दिल्ली से दरभंगा का मेरा टिकट है और मैं भी सफर कर रहा हूँ। मुझे अच्छा लगा है और ट्रेन में भी बहुत अच्छा सुविधा है पहले की अपेक्षा।
पहले की अपेक्षा अच्छी सुविधा। और यहाँ जगह जगह मछली को दिखाया जा रहा है, मछली का कुछ खास महत्व है।
जी, मिथिलांचल का तो पहचान है। लोग कहते हैं मिथिला में पान, मखान और मछली, इसका तो बहुत बड़ा उल्लेख होता है और ये इसका भी रूप आपको देखने को मिला है सिद्धार्थ जी।
और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पर भी मछली है
ये दरबार का होता है। आप जब बेनीपट्टी में जाएंगे तो चैठ वासनी का दरबार है, वहाँ पे मछली का द्वार बना है, वही द्वार का स्वरूप है।
नहीं है। और यहाँ पर क्या दिखाया गया है ये,
ये कलश है, ये कलश है, किसी शुभ काम के लिए ये दर्शाया जाता है।
और ये गाय को भी दिखाया गया है।
जी,
तो गाय को भी यहाँ पर दिखाया गया है, मोर भी यहाँ पर है, तमाम ऐसे सिंबल्स हैं जिनको यहाँ दिखाया गया है। और यहाँ क्या दिखाया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है?
ये माँ जानकी का स्वरूप, ये माँ जानकी का सीता सीता जी का ही एक मूर्ति को रूप में दिया गया है।
मिथिलांचल की जब बात करते हैं तो सीता जी का घर माना जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि जनक की जगह थी, राजा जनक का इलाका था मिथिलांचल। और मिथिलांचल इसीलिए सबसे ज्यादा फेमस है क्योंकि जब हम भगवान राम और माता जानकी की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं मिथिलांचल का भी जिक्र आता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो आर्ट है वो पूरी दुनिया में पहुंचे और उसको सब लोग जान सकें और इसके बारे में अनभिज्ञ ना रहे। यहाँ पर देखिए किस तरीके से अलग अलग चीज़ों का चित्रण किया गया है और जो जिंदगी में तमाम चीज़ें होती हैं, जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर हमें लगता है कि घर में खाना बना रही है कोई गृहिणी, उसको यहाँ डिपिक्ट किया गया। तो तमाम ऐसी एक्टिविटी दिखाई गई हैं तो कहीं ना कहीं लोगों को मिथिला की आर्ट से या मिथिला पेंटिंग से परिचित कराने की एक अच्छी कोशिश कही जा सकती है।